देख सकते हैं sponge tool हम इसके ओपर right click करते हैं आप देख सकते हैं sponge tool की shortcut है O sponge tool के basically use image के small portion को saturate और desaturate करने के लिए use किया जाता है वैसे तो हमारे पास photoshop नहीं काफी सारे options होते हैं जिनकी helps हम अपनी image को saturate और desaturate कर सकते हैं like अगर हम यहाँ पर image menu को open करते हैं यहाँ से हम adjustment में जाते हैं तो यहाँ पर हमें hue saturation का option मिलता है जहाँ से हम अपनी whole image को अपने according यहाँ से in sliders की help से saturate कर सकते हैं जासा कि अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं हम इसे यहाँ पर एक बार cancel करते हैं इसी तरह अगर हम यहाँ पर image menu पर फिर से क्लिक करते हैं then adjustment suppose अगर हम यहाँ पर desaturate को select करते हैं तो हम इस option की help से अपनी whole image को desaturate कर सकते हैं जासा कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं लेकिन sponge tool की help से हम अपनी image के किसी भी small portion को बहुत easily और quickly saturate और desaturate कर सकते हैं तो अभी हम यहाँ पर Alt Ctrl Z press करते हैं undo करने के लिए अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर 4 color sets हैं जिने हम saturate और desaturate करेंगे इसी के साथ आप यहाँ पर option bar पर देखेंगे कि mode में हमें यहाँ पर एक drop down button मिलेगा हम इसकर click करते हैं जहाँ पर हमें 2 options मिलते हैं desaturate और saturate सपोज हम यहाँ से पहले select करेंगे desaturate इसी तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें flow भी दिया है हम इस button पर click करते हैं flow की value को increase कर देते हैं suppose हम यहाँ पर इसको कर देते हैं 50% हम यहाँ पर manually भी enter कर सकते हैं तो अब हम यहाँ पर एक बार अपनी image को zoom in करते हैं इसके लिए हम keyboard से control के साथ plus C को press करेंगे तो अब हम यहाँ पर जो yellow color का color set है हम उसके ओपर simply left mouse click को press करके रखेंगे और भीरे भीरे drag करेंगे हम यहाँ पर एक बार अपनी brush के size को increase कर लेते हैं और अब हम इसको drag करते हैं तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह इस color set को means इस color set के ओपर से saturation को remove करता जा रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पर किसी तरह अगर हम यहाँ पर mode में जाते हैं और इस drop down button पर click करते हैं और अब हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं saturate तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने mode को saturate में change कर दिया है और साथ ही हम यहाँ पर slow को भी change करते हैं हम इस बटन पर क्लिक करेंगे और यहां से slow के amount को भी reduce कर देते हैं हम यहां पर slow का amount सपोर सेट कर देते हैं 16% और अब हम यहां पर green वले color set की ओपर left mouse click को press करेंगे और drag करेंगे तो आप saturate और desaturate के difference को देख सकते हैं आप यहां पर देख सकते हैं इसी तरह अगर हम यहां पर red वले color set की ओपर तो drag करते हैं तो आप इसको इसको देख सकते हैं तो अब आप यहां पर देख सकते हैं हमने red वले color set को और green वले color set को तो saturate किया है और जो middle में yellow color का color set था उसको हमने desaturate किया है तो इस तरह से आप sponge tool की help से अपनी image के particular portion को अपने according saturate और desaturate कर सकते हैं Thank you Hello friends, आज हम Adobe Photoshop CS5 में sponge tool के बारे में जानेंगे आप toolbox में यहां पर देख सकते हैं sponge tool हम इसके ओपर right click करते हैं आप देख सकते हैं sponge tool की shortcut है O Sponge tool के basically use image के small portion को saturate और desaturate करने के लिए use किया जाता है वैसे तो हमारे पास Photoshop में काफी सारे options देख सकते हैं